दोस्ता हम सभी चाहते हैं कि लोग हमारी respect करें, हम सभी चाहते हैं कि वो हमारी बात सुने, लेकिन ऐसा करा पाना काफी मुश्किल होता है एक बार के लिए तो आपको यह लग सकता है कि पैसे आजाने से या body बना लेने से लोग आपके respect करने लगेंगे और ये बात एक हतक सच भी है लेकिन ऐसा जरूरी नहीं है कि अमीर होने पर ही आपको respect मिले दुनिया के बहुत से philosophers गरीब थे लेकर उनकी respect सारे दुनिया करती थी तो कौन सी बाते हैं जिसकी वज़ा से एक बंदा respectful बनता है इस वीडियो में हम इसी पांच बाते जानेंगे जिनके help से आप लोगों से respect पा सकते हों ये tips Robert Glower की book No More Mr. Nice Guys से ली गई है तो आईए इनके बारे में एक एक करके जानते हैं नमबर वन Learn to stand up for yourself Nice Guys वो लोग होते हैं जो किसी भी जगड़े में नहीं पढ़ना चाते हैं अगर आप इन्हें कुछ बुरा भला भी बोल दोगे तो भी आपको ये पलट कर जवाब नहीं देंगे ये हमेशा दूसरों का कहां मानते हैं और इन्हें ना बोलने में बहुत जिजग होती है इस तरह के लोग किसी भी तरह के confrontation से डरते हैं और इस वज़ासे अकसर अपने thoughts और opinions को अपने पास ही रखते हैं वो किसी को भी often नहीं करना चाते हैं अगर आपको लगता है कि ये सारी qualities आप में हैं तो आप एक nice guy हो इससी वज़ासे लोग आपकी respect नहीं करते problem यह है कि nice guys कभी भी boundaries established नहीं करते जब कोई उनका मजाग उड़ा रहा होता है और उन्हें इस बात का बुरा लगता है तो वो आवाज नहीं उठाते इस वज़ासे लोग इनकी boundaries हमेशा cross करते रहते उन्हें पता ही नहीं है कि उन्हें किस टाइब के jokes आपके साथ नहीं करने है या आपसे किस तरह से behave नहीं करना है इसलिए उनका जैसे मन करता है आपसे वैसा behave करते है इसलिए आप उन चीजों की list बनाओ जिसे आप tolerate नहीं करोगे नेक्स टाइम जब भी कोई बन्दा आपकी इन boundaries को cross करे तो बिना अपना temper lose किये उसे ये बताओ कि आपको इस तरह का behavior पसंद नहीं है अगर आप एक student हो और school में कोई आपको bully करता है तो stand up against him लोग आपको तंग इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि वो आपके सर पर हाथ मारके निकल जाएंगे और आप उन्हें कुछ नहीं कोगे अगर आप एक बार अपने लिए खड़े हो जाओगे तो लोगों को ये पता लग जाएगा कि वो बिना किसी negative consequences के आपको परिशान नहीं कर सकते याद रहे इस fight में आपका जीतना जरूरी नहीं है सिर्फ अपने लिए खड़ा होना जरूरी है बुलीज हमेशा easy target खोचते हैं इसलिए आप खुद को एक easy target मत बनने दो अपने लिए खड़ा होना शुरू करो जब कोई आपकी line क्रॉस करे तो उससे अकेले में जाकर शांत दिमाग से कहो कि आप next time इस तरह के behavior को बरदाश नहीं करोगे नमबर टू Don't be passive aggressive Nice guy के साथ problem यह होती कि वो अकसर passive aggressive हो जाते है आपको लगता है कि अगर आप अपना गुस्सा या frustration अपने अंदर दबा कर रखोगे तो वो गायब हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं है Sigmund Freud नाम के एक famous psychologist नहीं यह बताया था कि हम जिस भी emotion को खुद के अंदर दबा कर रखते हैं वो बाद में किसी दूसरे form में बाहर निकलता है जब आपको किसी के उपर घुस्सा आता है और आप उसे कुछ नहीं बोलते हैं और अपने emotions को दबा कर रखने की कोशिश करते हो तो आपका घुस्सा passive aggression के form में बाहर निकलता है passive aggression का मतलब है आप सामने से तो उन्हें कुछ नहीं कहोगे लेकिन उन्हें hurt करने के लिए मौके हमेशा ढूणते रहोगे आप भी जान बूज कर ऐसे jokes मारोगे जिससे उन्हें तकलीफ हो आप उनके जरूरी सामान चुपा दोगे या उनके success को sabotage करने की कोशिश करोगे साथ ही जब आप बहुत सारा गुस्व और frustration दबा कर रखोगे तो आपके अंदर कड़वाहट भर जाएगी आप छोटी-छोटी बातों पर चिडने लगोगे आप अपना आपा खोने लगोगे उस इंसान के छोटे-छोटे जोक्स भी आपको चुबने लगेंगे और आप पीड फीचे हर वक्त उसके बुराई करने लगोगे इस तरह का बरताव करने से ना सिर्फ आप अपनी respect खोते हो बलकि important friends भी खो देते हो इसलिए next time अगर आपको किसी बात से चिड़ हो आप सामने वाले बंदे को अकेले में देखकर उससे शान्त दिमाग से बोल दो मुझे तुम्हारी ये बात अच्छी नहीं लगी I will really appreciate if you won't do it again in future Number 3 Be a man of action Nice guys usually बहुत insecure होते हैं ये jealous होते हैं इसी insecurity को छुपाने के लिए ये एक yes man बन जाते हैं और सबसे मीठी मीठी बाते करने लगते हैं ये लोगों को अपनी बातों से impress करने की कोशिश करते हैं लेकिन इनकी insecurities और incompetence किसी से चिपते नहीं हैं लोग time के साथ जान जाते हैं ये बंदा सिर्फ अपनी weakness छुपाने के लिए सारे काम कर रहा है और वो उससे दूर भागने लगते हैं इसलिए आप एक man of action बनेगे जब आप अपने काम में और अपनी person life में चीज़ा अचीव कर रहे होते हो तो इससे ये प्रूव होता है कि आप एक man of action हो आप जो कहते हो वो करते हो इसके साथ ही अगर आप बस उतना बोलने के कला सीख लोगे जितना आपको बोलना चाहिए तो लोग आपकी respect और भी ज्यादा करेंगे कम बोलने वाले लोग mysterious लगते हैं जिस वज़ा से दूसरे लोग कभी ये नहीं समझ पाता है कि उनके दिमाग में क्या चल रहा है थोड़े देर पहले हमने देखा कि किस तरह से अपने emotions अपने अंदर दबा कर रखने से आप passive, aggressive और bitter हो जाते हो गुस्य और frustration को अपने अंदर दबा कर रखने का एक दूसरा side effect भी है addiction हर nice guy किसे ने किसी चीज का addict होता है जब आपके अंदर कड़वाट भरी रहेगी तो आप उसे कम करने के लिए किसी ऐसी चीज का सहारा लेना शुरू करोगे जिससे आपको राहात मिल सके आप चाहे वो चीज अलकोहल हो, cigarette हो आपकी addiction का और लोगों का आपकी respect ना करने में एक indirect connection है आपका nice guy syndrome जितना बड़ा होगा आप उतना जादा लोगों को confront करने से दूर भागोगे जिससे आपके अंदर की कड़वाट और बढ़ेगी और उसके साथ ही किसी external चीज का use करके उस कड़वाट को कम करने की तलब भी बढ़ेगी इस addiction के वज़ा से आपकी life के सारे दूसरे aspects पर भी असर पड़ेगा आपका nice guy syndrome बढ़ता ही चला जाएगा आप इन नशों में खुद को डुबा कर अपनी insecurities और confrontation से दूर भागने की कोशिश करते रहोगे इसलिए आप लोगों को ना कहना सीखो आप अपनी competence बढ़ाओ बोलना कम करो, काम ज्यादा करो हर वक्त लोगों की हां में हां मत भरो अगर आपके पास अपना कोई opinion है जिससे लोग offend हो सकते हैं तो उसे खुल कर share करो irony इसी बात में है कि आप लोगों को इंप्रेस करने की जितनी ज्यादा कोशिश करते हो आपकी respect उतनी ही कम होते जाती है अगर कल मेरे घर में एक रोटी होगी तो मैं अपनी आधी रोटी काविया को दूँगा आधी पापा को और खुद भूगा सो जाओंगा एक दिन के बाद आपके अंदर की एनरजी खतम हो जाएगी और आप काविया और पापा के लिए खुद बोज बन कर रह जाओगे ऐसे में ना तो आपको काविया प्यार करेगी ना ही पापा आपकी नीड्स को पहले रखने का मतलब यह नहीं है कि आप selfish हो अपनी नीड्स और गोल्स को पहले रखकर ही आप successful बनोगी एक बार आप successful हो गए तो आप अपनी family के लिए society के लिए और दुन्या के लिए बहुत कुछ कर सकते हो गरीब और नाकाम आदमी अपना ही खयाल नहीं रख पाएगा तो वो दूसरों का खयाल कैसे रखेगा एरोपलेन में भी जब oxygen level drop होते हैं तो एक announcement होती है कि आप सबसे पहले अपने मुँपर mask लगाओ बहले ही आपके बगल में एक बच्चा है या बुजर्ग है जो खुछ से mask लगा नहीं पा रहा हो आप सबसे पहले खुद mask लगाओ और फिर उनके help करो ऐसा है इसलिए क्योंकि oxygen level drop होने के थोड़ी देर बाद आप अपना होश कोने लगोगे ऐसे में आप तो चक्कर खा कर गिरोगी आपके साथ आपका बच्चा और वो बुजर्ग भी जाएंगे खुद की care करके ही आप उस position पर पहुँचते हो जहां पर आप दूसरों की care कर सकते हो इसलिए अपने goals, body की needs और aspirations की respect करना सीखो लोगों को ना कहना सीखो ताकि आप अपने लिए ज़्यादा time निकाल सको और ज़्यादा successful हो सको लास्टली, nice guy ना होने का मतलब ये नहीं है कि आप छोड़ी छोड़ी बात उपर हर वक्त लोगों से जगड़ा कर दे रहो और लोगों से जबरदस्ते अपने respect करवाओ इसका मतलब ये है कि आप अपनी communication skills के improve करके लोगों का अपनी boundaries के बारे में बताओ ना कहना सीखो, ज़रूरी मैटरस में अपनी ओपीनियन दो भलाई उससे कुछ लोगों उफेंड हो जाए जहां ज़रूरी हो वहाँ पर चुप रहो, अपनी field में successful होने के कोशिश करो और लास्टली, खुद की needs को दूसरों की needs से पहले रखो इन strategies को use करके आप ज्यादा successful भी होगे और लोगों में अपनी respect भी increase कर लोगे तो communication skills पर एक video देखना है तो right video पे क्लिक करो और अगर passive aggression समझना चाहते हो तो left video पे क्लिक करो finally, you guys are amazing, keep reading, keep learning, keep growing, thank you for watching